नमस्कार दोस्तों तो आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एग्रीकल्चर पाठशाला। तो जिसमें हम कर रहे हैं वो जो उत्तराखंड में आई हुई जो सहायक कृषि अधिकारी वर्ग वन और वर्ग टू की है और जो आगे आने वाली है गन्ना पर्यवेक्षक की और जो राजस्थान में आई हुई है कृषि पर्यवेक्षक व उत्तराखंड में जो पशुधन प्रसार अधिकारी से की जो वैकेंसी आने वाली है उससे रिगार्डिंग जो सिलेबस है उससे संबंधित जो आज हम करने वाले हैं वह जो रिजका बरसीम और जई के बारे में है, जो चारे की फ़सलें हैं, उनके बारे में आज हम अध्ययन करने वाले हैं। तो ये सेशन बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो जुड़िए जुड़े रहिएगा और वीडियो को जो है पूरा देखिएगा। इसमें जो है बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिए गए हैं, जो पिछले जो है जितने एग्ज़ाम हुए हैं उनसे लिए गए हैं। तो आइए शुरू करते हैं, जिसमें पहला है कि जो जौ का जो पुष्पक्रम होता है, यानी जौ के पुष्पक्रम को जो है क्या कहा जाता है, जौ के पुष्पक्रम को जो है स्पाइक कहा जाता है। तो जौ के पुष्पक्रम पुष्पक्रम को क्या कहते हैं भाई, स्पाइक कहते हैं। नेक्स्ट है कि जौ का जो टेस्ट वेट, यानी कि जौ का टेस्ट वेट यानी बीज परीक्षण बीज परीक्षण भार कितना होता है, तो बीज परीक्षण भार जौ का कितना होता है, सैंतीस ग्राम होता है। कितना होता है, सैंतीस ग्राम होता है। आगे है कि जौ में प्रोटीन होती है, यानी कि जौ में कितने प्रतिशत जो है प्रोटीन पाई जाती है, तो जौ में कितने प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है, ग्यारह प्रतिशत जौ में प्रोटीन पाई जाती है। तो जौ में कितने प्रतिशत, ग्यारह प्रतिशत जो है प्रोटीन पाई जाती है। नेक्स्ट है कि जौ की प्रोटीन को कहते हैं, यानी कि जौ की प्रोटीन को जो है क्या कहा जाता है, तो जौ की प्रोटीन को जो है एल्ब्यूमिनो एल्बुमिनोइड कहा जाता है। तो जौ की प्रोटीन को क्या कहते हैं, एल्ब्यू एल्बुमिनोइड कहते हैं। तो याद रखिएगा जौ की प्रोटीन को क्या कहते हैं, एल्ब्यूमिनोइड कहते हैं। नेक्स्ट है कि जौ कि भारत में जौ उगाई जाती है, यानी कि भारत में जो है किस प्रकार की जौ उगाई जाती है, तो भारत में जो है छः पत्तियों वाली जौ उगाई जाती है। याद रखिएगा कि ये दो तरीके की होती है, एक दो पत्ते वाली और एक छः पत्ते वाली। तो भारत में जो है छः पत्तियों वाली जौ उगाई जाती है, जिसका जो बोटनिकल नेम क्या होता है, होर्डियम वुल्गारे होता है। होर्डियम क्या होता है, होर्डियम वुल्गारे। याद रखिएगा कौन से होता है, होर्डियम वुल्गारे, यानी छः पत्तियों वाली जो जौ होती है उसे क्या, उसका बोटनिकल नेम क्या है, होर्डियम वुल्गारे है।
आगे है कि नग्न जो कहा जाता है, यानी नग्न जो है, जो जो है वह किसे कहा जाता है? तो यानी कि नग्न जो है, जो वो किसे कहा जाता है, याद रखिएगा वो किसे कहा जाता है, होर्डियम वुल्गारे स्पीसीज नुडम। याद रखिएगा किसे कहा जाता है, होर्डि होर्डियम वुल्गारे स्पीसीज नुडम को जो है क्या कहा जाता है, नग्न जो भी कहा जाता है। नेक्स्ट है कि जौ का मुख्य रोग होता है, यानी जौ का जो मुख्य रोग है वो कौन सा है, कोवर कोवर रेड स्मट, जिसका जो किसके कारण होता है, वो ऑस्टिलेगो होर्डाई कवक के द्वारा होता है। जो ऑस्टिलेगो होर्डाई है उसके द्वारा कौन सा होता है, कवर्ड कवर्ड स्मट होता है, जो क्या है, जौ का मुख्य रोग है। आगे चलते हैं कि जौ का का छिलका रहित, जौ का क्या, छिलका रहित, यानी कि जौ की जो है छिलका रहित किस्म कौन सी है, तो वो कौन सी है, डोलमा है। एक एक अन्य भी है जिसे जो है हिमानी, एक अन्य किस्म जो है जौ की कौन सी है, हिमानी, जो क्या है, छिलका रहित है। तो याद रखिएगा कि जौ की जो छिलका रहित किस्म है वो कौन सी है, डोलमा और हिमानी है। आगे बात करते हैं कि बरसीम में गुणसूत्र होते हैं, कि बरसीम में जो है कितने गुणसूत्र होते हैं, टू एन बराबर सोलह। तो बरसीम में कितने गुणसूत्र होते हैं, टू एन बराबर सोलह। ये आपको पता है कि बरसीम किस कुल की है, लेग्यूमिनेसी कुल की फसल है। और क्या है, चारे की एक क्या है महत्वपूर्ण फसल भी जो है बरसीम को माना जाता है। आगे है कि हे बनाने में सबसे उपयुक्त चारे की फसल है, तो हे क्या है कि जो हे को जो है काट कर जो है सूखी सूखी अवस्था में क्या कर लेते हैं, स्टोरेज कर लेते हैं। तो सबसे अच्छी जो हे बनाई जाती है वो किसकी बनाई जाती है, बरसीम की बनाई जाती है। एक होता है साइलेज, याद रखिएगा जो साइलेज होता है जो गड्ढों में तैयार किया जाता है, तो वो सबसे अच्छा किसका बनता है, जो मक्का की, मक्का का जो है, यानी जब मक्का को चारे के रूप में हम प्रयोग करते हैं तो तब जो है उसका साइलेज अच्छा बनता है। तो साइलेज याद रखिएगा, साइलेज मक्का का अच्छा बनता है और बरसीम का क्या बनता है, हे अच्छा बनता है। आगे है कि बरसीम का, यानी बरसीम का पाचनशील भाग, यानी बरसीम का जो है जब पशुओं को खिलाते हैं तो कितना प्रतिशत भाग जो है पच जाता है, तो कितना पच जाता है, सत्तर प्रतिशत भाग जो है बरसीम का पशु पचा लेते हैं। नेक्स्ट है कि बरसीम का मुख्य खरपतवार, कि बरसीम का जो है मुख्य खरपतवार कौन सा है, वह कासनी है। मुख्य खरपतवार कौन सा है बरसीम का, कासनी है। नेक्स्ट है कि बरसीम की बीज दर, तो बरसीम की बीज दर कितनी होती है, 25 से 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर जो है बरसीम की बीज दर को हम लेते हैं। तो याद रखिएगा कि बरसीम की बीज दर कितनी होती है, 25 से 30 किलोग्राम जो है बरसीम को जो है हम एक हेक्टेयर में बोते हैं। आगे है कि खदर खदरावी, एक याद रखिएगा कि कौन सी है, खदरावी।
खदरावी। तो खदरावी जो है किस्म किसकी है? वह बरसीम की है। तो याद रखिएगा कि बरसीम की जो खदरावी किस्म है कौन सी है ये? बरस खदरावी किसकी किस्म है? बरसीम की। और याद रखिएगा ये कैसी किस्म है? ये एक देसी किस्म है किसकी? बरसीम की, यानी कि डिप्लोइड होती है। कैसी होती है? डिप्लोइड, यानी कि इसमें जो गुणसूत्रों की संख्या कितनी पाई जाती है? टू एन बराबर सोलह जो है खदरावी में होती है और डिप्लोइड किस्म है और कैसी इसे जो है देसी किस्म में भी कहा जाता है। आगे है कि चारे की रानी किसे कहा जाता है? चारे की रानी किसे कहा जाता है? रिजका को कहा जाता है। रिजका का अन्य नाम क्या है? लूसर्न, लूसन और एक होता है अल्फा अल्फा। याद रखिएगा लूसन व अल्फा अल्फा। और ये किस कुल का पौधा है? ये लेग्यूमिनेसी कुल का पौधा है। याद रखिएगा ये किस कुल का पौधा है? लेग्यूमिनेसी कुल का पौधा है। कौन? रिजका। याद रखिएगा कौन? रिजका जो है किसका है? लेग्यूमिनेसी कुल का पौधा है। और इसका उत्पत्ति स्थल कहाँ है? रिजका का ईरान। याद रखिएगा कौन सा है? ईरान जो है रिजका का उत्पत्ति स्थल है। नेक्स्ट है कि रिजका में कौन सा अम्ल पाया जाता है जिसे ज़्यादा मात्रा में खाने से पशुओं को क्या हो जाता है? अफारा आ जाता है। यानी कि जब रिजका जो है ज़्यादा मात्रा में खा लिया जाता है तो कौन सा क्या हो जाता है? पशुओं को अफारा हो जाता है। किसके कारण? वो ऑक्जेलिक एसिड के कारण जो है आ जाता है, क्योंकि जो है रिजका जो है रिजके में जो है ऑक्जेलिक एसिड अच्छी ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट है कि रिजके का पाचनशील भाग होता है, यानी कि रिजके का कितना प्रतिशत भाग जो है पशु पचा लेते हैं, तो कितना पचा लेते हैं? पैंसठ प्रतिशत भाग जो है रिजके का पचा लेते हैं। पाचनशील को भाग को जो है क्या बोला जाता है? टी डी एन भी कहा जाता है, यानी टोटल डाइजेस्टिव न्यूट्रिएंट्स भी कहा जाता है। नेक्स्ट है कि कि रिजके की बीज दर है, तो रिजके की बीज दर जो है कितनी लेते हैं? वो एक हेक्टेयर के लिए 20 से 25 किलोग्राम जो है रिजके की बीज दर का जो है प्रयोग करते हैं प्रति हेक्टेयर में। और यह याद रखिएगा कि रिजके को जो है एक राइजोबियम कल्चर आता है, वो किस नाम से आता है रिजके के लिए? राइजोबियम मेलीलोटी। किस नाम से? राइजोबियम मेलीलोटी। तो याद रखिएगा किस नाम से आता है? राइजोबियम मेलीलोटी के नाम से जो है रिजके का कल्चर आता है। नेक्स्ट है कि रिजके का प्रमुख कर, मुख्य खरपतवार कौन सा है? तो वो कौन सा है? अमरबेल। कौन सा है भाई? अमरबेल। तो याद रखिएगा कि रिजके का मुख्य खरपतवार कौन सा है? अमरबेल।
नेक्स्ट है कि रिजका की कनाडा से आयात आयातित किस्म है, यानी कि जो हमने कनाडा से मंगाई थी, यानी कि भारत सरकार ने, तो वो कौन सी है? रैम्बलर, यानी रैम्बुलर, इसका नाम क्या है? रैम्बुलर। तो रैम्बुलर जो है रिजके की एक ऐसी किस्म है जो कहाँ से मंगाई है? कनाडा से मंगाई है। नेक्स्ट है कि जई है, तो जई का, जई ही जिसका बोटनिकल नेम क्या है? एविना सटाइवा है। तो इसमें ये, ये क्या है? एक हेक्साप्लोइड है, यानी इसमें जो है हेक्साप्लोइड है, यानी सिक्स एक्स बराबर कितने होते हैं? इसमें गुणसूत्रों की संख्या बयालीस होती है। कितनी होती है? सिक्स एक्स बराबर कितनी होती है? बयालीस होती है। जैसे कि जो गेहूं होता है ट्रिटिकम एस्टिवम, वो भी क्या है? एक हेक्साप्लोइड ही है। ट्रिटिकम एस्टिवम भी क्या है? एक हेक्साप्लोइड है, क्योंकि उसमें भी गुणसूत्रों की संख्या सिक्स एक्स बराबर क्या होती है? बयालीस होती है। नेक्स्ट है कि जई का पौधा है, तो जई का पौधा कैसा है? सी थ्री, वह लॉन्ग डे प्लांट है। लॉन्ग डे प्लांट क्यों है? क्योंकि जो है इसकी जो पुष्पन के लिए जो लंबी अवधि के प्रकाश की क्या होती है? आवश्यकता होती है। और याद रखिएगा जितनी भी लगभग जो रबी की जो फसलें हैं वह कैसी है? लॉन्ग डे प्लांट है, और खरीफ की जो है वह कैसी है? शॉर्ट डे प्लांट है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है कि घास के लिए जई की बीज दर, तो जई की बीज दर जो है घास के लिए कितने ली जाती है? दस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर जो है जई की जो है पर, प्रति हेक्टेयर लेते हैं कितने? सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर घास के लिए। नेक्स्ट है कि कैंट किस्म है, तो कैंट किसकी किस्म है भाई? जई की किस्म है। तो जई की किस्म है कौन? कैंट। कैंट किसकी किस्म है? जई की किस्म है, जो मुख्य रूप से जो है जई घास के लिए जो उगाती है, एक उपजाऊ किस्म भी है। नेक्स्ट है ये, ये थे आज के जो महत्वपूर्ण जो एग्जाम में आए हुए हैं पिछले क्वेश्चन है, तो इनसे जो है इन्हें याद रखिएगा। तो हमारे वीडियो को जो है पूरा देखने के लिए जो है धन्यवाद, और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो धन्यवाद। कल हाँ इसके और एक बात, और कल जो हम करेंगे, कल हम जो नकदी फसल हैं उनके बारे में, उनके जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं उनके बारे में अध्ययन करेंगे, तो जुड़िएगा ज़रूर। तो धन्यवाद।